कोई सबूत नहीं है ईडी और सीबीआई के पास, सिर्फ उनकी जमानत को रोकने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय में खुलेआम ईडी और सीबीआई के द्वारा झूठ बोला गया। यह माननीय सर्वोच्च न्यायालय की अवमानना है, यह माननीय सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट है। और मैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय से भी अनुरोध करूंगा कि अपने इस अवमानना पर कार्रवाई करने की कृपा करें, आप इसके ओर भी ध्यान दें। मोदी जी की एजेंसियां सुप्रीम कोर्ट में जाके झूठ बोल रही हैं, फिर बचेगा क्या? दूसरी बात, arvind kejriwal को जमानत मिलने के बाद, ईडी कोर्ट से जमानत मिलने के बाद कोई सबूत, कोई तथ्य, कोई मामला सीबीआई के पास नहीं था। बावजूद इसके राजनीतिक द्वेष और दुर्भावना के कारण arvind kejriwal को सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया और उनको पहले पुलिस रिमांड में लिया, तीन दिन की पुलिस रिमांड के बाद जुडिशियल कस्टडी में ले लिया, भेज दिया। इसलिए, इसलिए भेजा कि अब अगर ट्रायल कोर्ट की जमानत पर सुप्रीम कोर्ट की मुहर लगती है तो कम से कम सीबीआई के एक मामले में फिर से जमानत करानी पड़े arvind kejriwal. प्रधानमंत्री जी, पूरा देश देख रहा है आप क्या कर रहे हैं, किस दुर्भावना के कारण आप काम कर रहे हैं, ये पूरा देश देख रहा है।
If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now.